हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं, job सर्च कर रहे हैं, तो बिल्कुल आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। जितने भी वीडियो आते हैं नोटिफिकेशन आप लोगों को यूट्यूब की तरफ से समय पर मिल सकेगा। rajasthan प्रारंभिक बाल्यावस्था शिक्षा भर्ती 2024 प्री प्राइमरी शिक्षक की जो है vacancy आई है, जिसमें महिला या पुरुष अभ्यर्थी दोनों ही जो है वो आवेदन कर सकते हैं। पद का जो नाम है नर्सरी टीचर है। योग्यता, वेतन, क्या ड्यूटी रहेगी, ये सारी चीजें इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस की जाएगी। आवेदन जो है वो बिल्कुल 18 जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर news जो है देखें, rajasthan में होगी अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर भर्ती। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के सुदृढ़ीकरण एवं प्रभावी संचालन के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में 3 से 6 वर्ष तक के बच्चों के लिए गुणवत्तापूर्वक प्रारंभिक शिक्षा एवं देखरेख के नवीनतम दिशा निर्देश जारी किए हैं। रोजगार महानिदेशालय, श्रम एवं रोजगार कार्यालय, भारत सरकार के समन्वय से बेरोजगार महिलाओं को प्ले वे स्कूल में बतौर अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर बनने का अवसर दिया जा रहा है। आवेदन जो 18 जुलाई से शुरू होंगे, ऑनलाइन माध्यम से जो है वो फॉर्म फिल किए जाएँगे। ठीक है, अभी जो है जो पद है नर्सरी टीचर का रहेगा और इसमें जो है जो 12वीं पास कैंडिडेट हैं, एनटीटी डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं, वो बिल्कुल आवेदन इसमें करेंगे। वेतन जो है वो आप लोगों का बिल्कुल sarkarinaukri रहेगी, तो 25,000 से अधिक आपकी सैलरी इसमें बनने वाली है। जो आपका काम रहेगा, जो ड्यूटी रहेगी, तो 6 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको जो है अच्छी जो है शिक्षा मिले, उनको जो है देखभाल, खेल कूद, ये सारी चीजें जो है वो आप लोगों की ड्यूटी इसमें रहने वाली है। ठीक है, तो जैसे ही आवेदन स्टार्ट होंगे आप लोगों के लिए बिल्कुल नया वीडियो बना दिया जाएगा। विज्ञप्ति जो है वो पूरी आप लोगों को दिखाई जाएगी। इससे पहले जो इसमें vacancy आई थी 2018 में, तो उसमें जो है 1310 पदों पर जो है वो भर्ती की गई थी। ठीक है, फिलहाल जो है वो कितनी आ रही है वो आप लोगों को 18 जुलाई से पहले ही जो है वो पता लग ही जाएगा वीडियो के माध्यम से, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन आएगी आप लोगों को जरूर बताई जाएगी। बाकी जो है आप सभी जानते हैं एनटीटी कोर्स जो है वो, जो 2 साल का एनटीटी कोर्स है वो इसमें 2018 की भर्ती में मांगा गया था। फिलहाल इसमें जो है वो क्या चेंजमेंट होते हैं, क्या एक साल जो एनटीटी कोर्स जिन्होंने किया है उन, उनको जो है यहाँ पर मौका मिलेगा या नहीं, वो जो है पूरा विज्ञापन पढ़ने के बाद ही जो है यहाँ पर देखेंगे। ठीक है, तो पुरुष अभ्यर्थियों को इसमें मौका मिलेगा या नहीं, तो वो तो विज्ञापन पढ़ेंगे तो उसमें ही जो है हम देखेंगे, क्योंकि ऑफिशियली जब कोई चीज आती है तो उसको पूरा पढ़ने के बाद ही जो है वो हम तय कर सकते हैं कि इसमें पुरुष अभ्यर्थी को जो है आवेदन करने का मौका मिलेगा या नहीं। तो बने रहें चैनल पर। Thank you.